हेलो एवरीवन तो आज हम पढ़ेंगे रेखा चित्र और संस्मरण। तो सबसे पहले जानते हैं कि रेखा चित्र क्या होता है। रेखा चित्र मूल रूप से चित्रकला का शब्द है। रेखाओं के द्वारा बना हुआ चित्र रेखा चित्र है। चित्र में रेखाएँ जो फ़र्क करती है वही आ, करना साहित्य में शब्दों के द्वारा किसी व्यक्ति वस्तु या दृश्य का इस प्रकार वर्णन करता है कि आँखों के आगे का व्यक्ति वस्तु या दृश्य का चित्र खींचता चला जाए तो उसे रेखा चित्र कहते हैं। या हम ये भी कह सकते हैं कि रेखा चित्र विधा मूलतः चित्रकला की विधा है और इसमें रेखाओं के माध्यम से ही चित्र बना दिया जाता है। रेखा चित्र शब्द अंग्रेज़ी में हम इसे स्केच का पर्यायवाची स्वीकार किया गया है, स्केच शब्द का प्रयोग किया गया है और हिंदी में यह शब्द चित्र, व्यक्ति चित्र, तुलिका चित्र, चरित्र, लेख आदि शब्द भी पर्याय बनकर आए हैं और अंत में रेखा चित्र शब्द को प्रचलित हो गया है। हम ये विधा बहुत बाद में विकसित हुई है, परंतु अन्य विधाओं की तुलना में इसकी प्रणयन भी अधिक मात्रा में हुआ है और लोकप्रियता भी अधिक अर्जित की है। अब हम इसकी परिभाषाएँ जानते हैं। हमने अभी इसका अर्थ समझा, फिर हम इसकी परिभाषा समझते हैं। तो दो तीन परिभाषा मैं आपको समझाती हूँ। सबसे पहले है श्री विनय मोहन शर्मा ने रेखा चित्र के स्वरूप पर प्रकाश डालते हुए लिखा है कि रेखा चित्र में व्यक्ति, घटना या दृश्य का अंकन होता है। दूसरा जो परिभाषा है वह है डॉक्टर रमेश चंद्र लावण्या का कहना है कि रेखा चित्र गद्य साहित्य की एक ऐसी विधा है जिसमें संक्षिप्त आकार में ही उसकी मा, आ, किसी मानव वस्तु या घटना का रेखांकन इस प्रकार से किया गया है आ, या इस प्रकार से किया जाता है कि विषय सामग्री का चित्र ही आ, साकार हो उठता है। तो तीसरी जो परिभाषा है डॉक्टर राजनाथ शर्मा ने रेखा चित्र को इस प्रकार से परिभाषित किया है कि जो रेखा चित्र उस साहित्यिक रचना को कहते हैं जिसमें किसी सामान्य या साधारण व्यक्ति के मर्मस्पर्शी चरित्र की बाह्य रेखा को उसमें जीवन से संबंधित विभिन्न संक्षिप्त घटनाओं के माध्यम से प्रभावशाली ढंग से अंकित किया जाए। तो ये तीन इसकी परिभाषा थी रेखा चित्र की। अब रेखा चित्र के तत्व या रेखा चित्र की रचना या तत्व। यहाँ पे विद्वानों ने रेखा चित्र निम्नलिखित तत्व बताए हैं अलग अलग विद्वानों ने बताए हैं। सबसे पहले क्या है कि आ, पहला रेखा चित्र तत्व जो है पहला विषय है दूसरा सरसता है तीसरा चित्रात्मकता है चौथा लेखक का निजीपन या व्यक्तिकता है जो पांचवा पॉइंट है वो है संस्मरणात्मकता और छठा पॉइंट है भाषा शैली तथा सातवां पॉइंट है उद्देश्य। तो यहाँ पे डॉक्टर हरिमोहन ने रेखा चित्र विधा के चार विधायक उपकरण माने हैं। वो कौन कौन से हैं? वो पहला है चित्रात्मकता या बिंबात्मकता, दूसरा है एकात्मकता, तीसरा है तटस्थता तथा चौथा है संक्षिप्तता। तो डॉक्टर राम रमेश चंद्र ने रेखा चित्र के निम्न पाँच तत्व स्वीकारे हैं। जो डॉक्टर रमेश चंद्र ने रेखा चित्र के निम्न पाँच तत्व स्वीकारे हैं। पहला है विषय वस्तु, दूसरा है चरित्र चित्रण, तीसरा है संकेतात्मकता, चौथा है शैली और पांचवा है उद्देश्य। अब जो रेखा चित्र है, रेखा चित्र की विशेषता इस प्रकार से है। पहला है रेखा चित्र किसी भी विषय पर लिखा जा सकता है, अर्थात इसके हेतु कोई भी विषय निश्चित नहीं होता है, लेकिन जो रेखा चित्रकार उन्हीं विषय पर लिखते हैं जिनसे उनका निकट संपर्क हो। दूसरा, रेखा चित्र में वातावरण की प्रमुखता बनी, प्रमुखता रहती है। और तीसरा जो पॉइंट है वह है रेखा चित्र ऐसी गद्य विद्या है, विधा है जिसमें लेखक अपने शब्द कौशल से किसी एक व्यक्ति, वस्तु, घटना का चित्रण करता है। फोर्थ पॉइंट है, इसमें बाह्य आकृति के साथ साथ व्यक्ति का आंतरिक व्यक्तित्व भी आकार आकार पाता है। फिफ्थ है, इसमें कथानक की अपेक्षा तथ्यों के उद्घाटन और घटनाओं के प्रत्यक्षीकरण पर ध्यान रखना होता है। सिक्स है, इसमें बिंब विधान पर विशेष बल रहता है।
सेवन है, रेखा चित्र किसी व्यक्ति का भी हो सकता है, वस्तु का भी हो सकता है, घटना तथा संवेदना में से किसी का भी हो सकता है। एट पॉइंट है, रेखा चित्र में स्मृतियों का आधार नहीं होता है। नाइन है रेखा चित्र किसी विलक्षण विलक्षण व्यक्ति को ही नायक मानकर चलता है अथवा ऐसे व्यक्ति को जिसकी विशेषताएँ लेखक और पाठक में संवेदना जागृत कर सके। और टेन पॉइंट है, चित्रकार के लिए सूक्ष्म पर्यवेक्षणशील दृष्टि और रूप विधान यानी भाषा की आवश्यकता होती है। और इलेवन है, इसमें सूक्ष्म चित्रण और विश्लेषण का होना अत्यंत आवश्यक है। और ट्वेल्व है, यह चित्रण स्केच की भांति वस्तुपरक होता है। आपने देखा होगा कि कोई जिस तरह से किसी ने कोई अपराध किया है, उसकी तस्वीर किसी व्यक्ति के आगे तो सामने दिखाई दे रही है, परंतु उसको वो वहाँ से चला जाता है, परंतु उसका स्केच बनाकर वो उसका उसकी शक्ल पूरी उसकी स्केच बनाकर उसका पूरा शक्ल बना देता है, तो उसको ही स्केच कहा जाता है। फोर फोर थर्टीन है, रेखा चित्र की सफलता लेखक की शैली पर आधारित होती है। हास्य व्यंग्यपूर्ण शैली, चुभते हुए तीखे कटु विशेषण और नपी तुली शब्दावली और इसकी शैली की इसी इसकी शैली की गुण है। अब इसके जो भेद हैं भेद हैं रेखा चित्र के भेद। तो रेखा चित्र के हम जो जिस तरह से भेद हैं, डॉक्टर हर हरवंश लाल शर्मा ने रेखा चित्र का वर्गीकरण इस प्रकार से किया है। सबसे पहले है कि फ़र्स्ट पॉइंट है मनोवैज्ञानिक रेखा चित्र, दूसरा है ऐतिहासिक रेखा चित्र, थर्ड है तथ्य प्रधान या घटना प्रधान रेखा चित्र, फोर्थ है वातावरण प्रधान रेखा चित्र, फिफ्थ है प्रभाववादी प्रतीकवादी रेखा चित्र और सिक्स है हास्य व्यंग्य प्रधान रेखा चित्र, सेवन है व्यक्ति प्रधान रेखा चित्र, एट है आत्मपरक रेखा चित्र। तो ये इसके तत्व भेद थे, भे, भेद हैं। और डॉक्टर हरिमोहन ने उन्हें तीन वर्गों में ही रखना उचित माना है। जो ये डॉक्टर हरिमोहन है उन्होंने तीन वर्ग कौन कौन से माने हैं। सबसे पहला पॉइंट है व्यक्ति प्रधान, दूसरा है वस्तु प्रधान और तीसरा है अन्य। तो वैसे तो हिंदी के में जो रेखा चित्र के अनेक रूप दृष्टिगोचर होते हैं और संस्मरणात्मक रेखा चित्र इसी श्रेणी में संस्मरणात्मक साहित्य की विश्रुत लेखिका महादेवी वर्मा के अतीत के चलचित्र और स्मृति की रेखाएँ आदि आती हैं।
वैसे जो रेखा चित्र के संग्रह की प्रथम रचना आचार्य पदम सिंह शर्मा की पदम पराग नाम से प्रकाशित हुई है, जिसमें भाव और भाषा का अद्भुत अनुपम समन्वय है। और प्रारंभिक रेखा रेखा चित्रकारों में महादेवी वर्मा का नाम भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। उन्होंने इस गद्य विधा की समृद्धि प्रतिष्ठा की चरम सीमा पर पहुँचाया है। और श्री कृपा शंकर सिंह का कहना है कि जो उन्नीस सौ सन उन्नीस सौ इकतालीस में महादेवी का अतीत के चलचित्र में प्रथम बार, पहली बार रेखा चित्र के संपूर्ण गुण समाहित दिखाई देते हैं। और रेखा चित्र साहित्य को वही वही से एक स्थायी मार्ग मिला। तो ये हमने अभी पढ़ा है रेखा चित्र के बारे में। अब जो दूसरा हम पढ़ेंगे हम पढ़ेंगे संस्मरण के बारे में कि संस्मरण क्या होता है। तो चलते हैं संस्मरण के संस्मरण। संस्मरण शब्द अंग्रेज़ी के मेमर्स का पर्यायवाची है। इसका व्युत्पत्ति पर अर्थ उद्घाटित करते हुए डॉक्टर जो मेमोरी शब्द है यही संस्मरण है। यानी इसका व्युत्पत्ति पर अर्थ उद्घाटित करते हुए डॉक्टर जो पदम सिंह शर्मा कमलेश का मत है कि संस्मरण शब्द की व्युत्पत्ति सम जमा स्मृ जमा ल्युट अण से हुई है, जिसका अर्थ होता है सम्यक स्मरण। ये जो सम्यक शब्द का अर्थ है पूर्ण खोज, और पूर्ण खोज का आशय है सहज आत्मीयता तथा गंभीरता से किसी व्यक्ति, घटना, दृश्य, वस्तु आदि का स्मरण करना। यहाँ पे एडगर जॉनसन ने स्मृति पर बल देते हुए कहा है कि जो जो लेखक अपनी स्मरण शक्ति के माध्यम से ही स्मरण की रचना करता है। और इससे यही स्पष्ट होता है कि जो स्मृति के द्वारा ही आ, किसी व्यक्ति अथवा घटना का मार्मिक और साहित्योचित वर्णन करना ही संस्मरण कहलाता है। और संस्मरण में भावना की गहनता और यथार्थ के चित्रण के साथ साथ लेखक स्मरण किए गए जीवन को सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानता है और किसी अज्ञात तथ्य का साक्षात्कार करना चाहता है। और यहाँ पे डॉक्टर हरिमोहन ने संस्मरण को परिभाषित करते हुए लिखा है कि संस्मरण गद्य की आ, आ, वह जीवनी पर कथेतर गद्य विधा है जिसमें कोई लेखक किसी विशिष्ट व्यक्ति के जीवन से जुड़ी मार्मिक आत्मीय स्मृतियों को रोचक तथा तथ्यपरक ढंग से वर्णित करता है। तो यह वर्णन में लेखक की अंतरंगता की झलक भी दिखाई देती है।
अब इसकी जो डेफिनेशन है, वो अलग अलग समझते हैं। डॉक्टर शंकर देव अवतरे के अनुसार कि साहित्य रूपों का अनुसंधान करके संस्मरण की परिभाषा इस प्रकार से दी है कि संस्मरण की आत्म समर संस्मरण और पर संस्मरण दोनों होते हैं, जो क्रमशः आत्मकथा और जीवनी के उसी प्रकार संक्षिप्त रूप है, जैसे उपन्यास का कहानी, नाटक का एकांकी और महाकाव्य का खंड काव्य है। तो उसी तरह से डॉक्टर भागीरथ मिश्र का कहना है कि संस्मरण किसी प्रसिद्ध व्यक्ति के होते हैं और प्राय मृत्यु के बाद उपरांत यह लिखे जाते हैं। और इसके बाद हम पढ़ते हैं कि इस सारी इस डेफिनेशन से यही पता चलता है, इस परिभाषा से यही पता चलता है कि संस्मरण सामान्यतः जो महान व्यक्तियों के ही लिखे जाते हैं। और इसका अर्थ ये हुआ इसका संबंध देश, काल तथा पात्र दोनों से होता है। इसमें लेखक वर्णीय विषय के साथ साथ अपने विषय में भी कुछ न कुछ कहता चलता है। और इसमें लेखक जैसा देखता है, अनुभव करता है, वैसा ही वर्णन करता है। संस्मरण कथात्मक विधा है और इसमें घटनाओं का सन्निवेश भी होता है। इसमें जो पात्र और चरित्र योजना का रूप होता है और परिवेश की दृष्टि भी इसमें अनिवार्य होती है। और जो ये अब इसमें हम जो संस्मरण के रचना तत्वों के बारे में हम समझते हैं तो जो संस्मरण के रचना तत्व कौन कौन से हैं? संस्मरण विधा के विधायक उपकरण निम्नलिखित है। सबसे पहले अतीत, यानी स्मृति। दूसरा है व्यक्तित्व का चरित्रांकन। तीसरा है आत्मीय एवं श्रद्धा पर श्रद्धापरक अंतरंगता तथा चौथा पॉइंट है तथ्यात्मकता। सबसे पहले जो ये संस, पहला अतीत या स्मृति है, संस्मरण में लेखक किसी प्रेरणाप्रद व्यक्ति के जीवन के घटित अंशों का आधार अपनी स्मृति के आधार पर अंकन करता है और इसीलिए जो लेखक की मस्तिष्क स्मृतियाँ या मानस घटना, मानस पटल पर उभरने वाली घटनाओं को शब्दबद्ध करना इस विधा की पहली शर्त है। ये घटनाएँ वे होती है जो अतीत का अंग बन चुकी होती है। दूसरा आता है व्यक्तित्व का चित्रण। जिस तरह से संस्मरण प्राय किसी व्यक्ति के बारे में लिखा जाता है, हालाँकि संस्मरण जगह और घटनाओं के बारे में भी लिखे जा सकते हैं, यानी व्यक्तित्व का चरित्रांकन इस संस्मरण का दूसरा महत्वपूर्ण तत्व है। व्यक्तित्व व चरित्र की उभारना संस्मरण लेखक का उद्देश्य रहता है।
तीसरा जो है, वो है आत्मीयता। आत्मीयता संस्मरण की अनिवार्य शर्त है। लेखक उसी व्यक्ति के बारे में लिखता है जिसके साथ उसकी आत्मीयता हो। यानी जब तक लेखक आत्मीयता के साथ किसी स्मृति को अंकित नहीं करेगा, तब तक संस्मरण विधा आकार नहीं पा सकती है। और लास्ट पॉइंट है तथ्यात्मकता। तथ्यात्मक तथ्यात्मकता जब किसी व्यक्ति घटना का स्थान के बारे में स्मृति सहारे लिखा जाता है, तब वह ज़रूरी होता है जो भी लिखा जा रहा है वह तथ्यपूर्ण हो। यानी तथ्यात्मकता भी संस्मरण का अत्यंत आवश्यक तत्व होता है। इसमें कल्पना का इतना अधिक प्रयोग नहीं किया जा सकता जितना कहानी आदि अन्य विधाओं का। तो आप समझ गए होंगे। तो अब इसमें चलते हैं संस्मरण का, संस्मरणों का वर्गीकरण। वर्गीकरण डॉक्टर मनोरमा शर्मा ने इसके वर्गीकरण किए हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है जीवनी प्रधान संस्मरण, दूसरा यात्रा प्रधान संस्मरण, तीसरा शिकार संबंधी संस्मरण चौथा पॉइंट है ऐतिहासिक संस्मरण, पांचवा है सामान्य संस्मरण और छठा है कलात्मक संस्मरण। इस प्रकार कुछ विद्वानों ने संस्मरणों का भी अलग अलग तरह से वर्गीकरण किया है। जो उन्होंने पहले पॉइंट बताया है, वर्णात्मक संस्मरण, व्यंग्यात्मक संस्मरण और संवेगात्मक संस्मरण, आदर्शवादी संस्मरण, यथार्थवादी संस्मरण और आत्मकथात्मक संस्मरण। और कुछ विद्वानों ने शैली के आधार पर संस्मरणों का विभाजन किया है। तो वो जो शैली के आधार पर किया है कुछ विद्वानों ने, वो किया है आत्म, पहला पॉइंट है आत्मकथात्मक शैली के संस्मरण, दूसरा है निबंधात्मक शैली के संस्मरण, तीसरा है डायरी शैली के संस्मरण, चौथा है पत्रात्मक शैली के संस्मरण, पांचवा है तरंग शैली के संस्मरण, छठा आता है संवाद शैली के संस्मरण, सातवां आता है वर्णात्मक वर्णनात्मक शैली के संस्मरण और आठवां आता है सुक्ति शैली के संस्मरण और नाइन आता है संबोधन शैली के संस्मरण। तो यहाँ पे जो हरिमोहन, डॉक्टर हरिमोहन ने संस्मरणों को निम्न दो भागों में वर्गों में, दो वर्गों में बांटा है, चरित्र प्रधान संस्मरण और घटना प्रधान संस्मरण। तो अब इसके जो संस्मरण के तत्व, जी विद्वानों ने संस्मरण के निम्न तत्व भी बताए हैं। जैसे सबसे पहले था, हमने पहले भी पढ़ा है, रचना तत्व पढ़े थे। अब हम पढ़ते हैं इसके संस्मरण के तत्व, वर्ण्य विषय, पात्र और चरित्र चित्रण, परिवेश, शैली, स्मृत्यांकन तथा उद्देश्य। तो अब इसमें हम इसकी विशेषताएँ पढ़ते हैं। इसकी विशेषताएँ हैं संस्मरण की। पहला पॉइंट है संस्मरण की विषय वस्तु यथार्थ पर आधारित होती है और उसमें कल्पना के लिए कोई अवकाश नहीं रहता है। दूसरा कि ये जो संस्मरण होता है महान व्यक्तियों के ही चरित्रों पर लिखे जाते हैं। तीसरा, संस्मरण की कोई भी शैली हो सकती है। चौथा है, संवेदनात्मक चित्रण संस्मरण के लिए आवश्यक है। पांचवा है, संस्मरण में वर्णित स्मृतियाँ मार्मिक और तथ्यपरक होती है। छठा है, संस्मरण में स्मृतियों को शब्दबद्ध किया जाता है और स्मृतियाँ भी जो स्मृतियाँ होती है वो भी वो भी तभी नहीं बल्कि गिनी चुनी, अर्थात वे सारी जो स्मृतियाँ जो रमणीय हो जिन्होंने लेखक को सर्वाधिक प्रभावित किया हो। और नेक्स्ट पॉइंट आता है, इसमें तटस्थता के लिए कम स्थान होता है। उसका नेक्स्ट पॉइंट आता है, संस्मरण में अतीत की घटनाओं का ही चित्रांकन होता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि संस्मरण विवरणात्मक होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, इसमें लेखक वर्ण्य विषय के साथ साथ अपना वर्णन भी करता चलता है। और उसका नेक्स्ट पॉइंट आता है कि प्रभावोत्पादकता तथा रोचकता इसके प्रमुख गुण होते हैं। तो हमने अभी रेखा चित्र और संस्मरण के बारे में समझा, उसका अर्थ, परिभाषा, तत्व और विशेषता के बारे में समझा। Thank you.